हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास कक्षा बारह का chemistry, और कक्षा बारह में जो हमने chemistry स्टार्ट की है उसमें हम पढ़ने जा रहे हैं basics of chemistry. और basics of chemistry हमने कल से पढ़नी शुरू करी थी, और आपको पता है कि रसायन विज्ञान की शून्य से शुरुआत हम कर रहे हैं। और इसमें आपको ध्यान ये रखना है कि ncert आधारित हिंदी माध्यम ये सिलेबस है। जिस जिस स्टेट बोर्ड में ncert का सिलेबस फॉलो किया जाता है और हिंदी मीडियम है, उस स्टेट बोर्ड के लिए या उस स्टेट के बच्चों के लिए ये बैच बहुत super duper most valuable batch है। इसमें हम बिल्कुल शून्य से शुरुआत कर रहे हैं। हमें पता है कि हमारे सिलेबस में टोटल कितने यूनिट्स हैं, टोटल दस यूनिट हैं, पर हम किसी भी चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले अपना बेसिक अर्थात अपनी नींव मजबूत करेंगे। और नींव को मजबूत करने के लिए हमने सबसे पहले स्टार्टिंग ली है acarbanic yogikon ka namkaran, जिसे हम कह सकते हैं नॉमेनक्लेचर ऑफ इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स। तो acarbanic yogikon ka namkaran या नॉमेनक्लेचर ऑफ इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स को कल हमने स्टार्ट कर दिया था, और आज ये acarbanic yogikon ka namkaran का लेक्चर नंबर सेकंड है। हमने कल क्या पढ़ा था उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि कल हमने क्या पढ़ा था। आपको थोड़ा सा रफली बताता हूँ, फिर कल जितना भी पढ़ लिया था उससे आगे मूव करेंगे। उम्मीद है कि जो हमने कल डिस्कस किया थे सारी बातें बेसिक वाली, नॉमेनक्लेचर वाली, वे आपके समझ में आई होंगी। अभी आपको क्या समझना है कि जब भी हम किसी भी acarbanic यौगिक का नाम लिखते हैं तो उसमें मुख्य रूप से दो चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। नंबर एक पर तो आवश्यकता पड़ती है प्रीफिक्स की। किसकी आवश्यकता पड़ती है? प्रीफिक्स की, जो हमने कल सीख लिए थे प्रीफिक्स, जिसे हम हिंदी में कहते हैं पूर्व लग्न। और नंबर दो पर आवश्यकता पड़ती है सफिक्स की। सफिक्स के बारे में हम बात कर रहे थे, सफिक्स को हम अनुलग्न भी कहते हैं, और बहुत सारे सफिक्स मैंने आपको समझा दिए थे। और उन्हीं सफिक्स के क्रम में एक बात बताई गई थी कि यदि आपके पास कोई भी सफिक्स में परमाणु अकेला है, कोई भी तत्व अकेला है, तो उसका सफिक्स लिखते समय बाद में आइड लगता है। और यदि कोई भी तत्व ऐसा है जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा अधिकतम है, जिसके साथ अधिकतम मात्रा में ऑक्सीजन अटैच है, तो उसके सफिक्स का नाम लिखते समय बाद में उसमें एट लगता है। और यदि कोई आपके पास तत्व है और उसके साथ ऑक्सीजन की मात्रा अधिकतम मात्रा से कुछ कम है, तो उस समय सफिक्स लिखते समय बाद में लगता है आइट। तो एक ये बात भी सबको पता होनी बहुत ज़रूरी है। तो हमने प्रीफिक्स तो पढ़ लिए थे। प्रीफिक्स के बारे में तो आपको ये बताया था कि कोई भी कार्बनिक यौगिक है, सभी बच्चों को गुड इवनिंग, राधे राधे, नमस्ते, हेलो, ध्यान से सुनो।
हमने प्रीफिक्स में बताया था कि कोई भी आपके पास यदि यौगिक है और उसका आप नाम लिखना चाहते हो acarbanic यौगिक का, तो उसमें आपको प्रीफिक्स की ज़रूरत पड़ेगी। किसकी ज़रूरत पड़ेगी? प्रीफिक्स की। और प्रीफिक्स वे सारे नाम होते हैं जो आवर्त सारणी में तत्वों के नाम हैं, जिन्हें आप क्षारीय मूलक भी कह सकते हो। सभी बच्चों को देख रहा हूं मैं, प्रदीप यादव, प्रिंस यादव, संगीता कुमारी, सत्यवीर सिंह, साक्षी कुमारी, संगीता कुमारी, सूरज, सबको देख रहा हूं। तो बेटे सफिक्स हमने पढ़ लिए थे, सफिक्स हम पढ़ रहे थे और प्रीफिक्स हम पूरे पढ़ चुके थे। तो सफिक्स का जितना भी हमने कल पढ़ा था उससे आगे आज की पढ़ाई स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल ध्यान से समझना हर एक चीज़ को, और समझने के साथ साथ एक बात का और ध्यान रखना है कि मेरे साथ साथ लिखना भी है, मेरे साथ साथ लिखना है हर एक बच्चे को। देखो आज जो हम सफिक्स पढ़ने जा रहे हैं उसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे एफ को। यदि आपके पास एफ आ गया है, जैसे मान लो हमारे पास एक कंपाउंड आया NaF, अब NaF को जब आप देखते हो तो इसमें Na तो पहले वाला हिस्सा है, F है बाद वाला हिस्सा। पहले वाले हिस्से को तो हम लिखेंगे प्रीफिक्स की तरह और बाद वाले हिस्से को हम लिखेंगे सफिक्स की तरह। तो यदि सफिक्स में अर्थात अनुलग्न में केवल क्या आया है F, तो यदि F आया है तो अकेला तत्व है, और आपको पता है कि यदि तत्व अकेला है उसके साथ ऑक्सीजन नहीं है तो उसका सफिक्स लिखते समय बाद में क्या लगेगा, आइड। वैसे तो ये फ्लोरीन होता है, पर यदि F अकेला आया और बाद वाला हिस्सा बन के आया यानी अनुलग्न बन के आया, सफिक्स बन के आया, तो इसका नाम फ्लोरीन नहीं होने का बेटे, इसका नाम होगा fluoride, F L U O R I D E। मेरे साथ साथ लिखना, कल जहां छोड़ा था डाइक्रोमेट पर, डाइक्रोमेट के बाद आज हम स्टडी कर रहे हैं, ठीक है बेटे, ठीक है सचिन। फ्लोराइड, क्या नाम है, फ्लोराइड। और यदि आपके पास जो फ्लोरीन है उसके साथ तीन ऑक्सीजन अधिकतम मात्रा में जुड़ सकते हैं, अधिकतम मात्रा में तीन ऑक्सीजन जुड़ सकते हैं, इस तरह का कोई बाद वाला हिस्सा हमें मिल गया तो अधिकतम मात्रा में ऑक्सीजन है तो एट लगेगा, तो इसका नाम होगा fluorate, F L U O R A T E, fluorate. और यहाँ देखो जरा एफ ओ टू, ऑक्सीजन यदि अधिकतम मात्रा से कुछ कम मात्रा में उपस्थित है तो नाम के बाद में आइट लगेगा, इसका नाम होगा fluorite, F L U O R I T E, fluorite, ठीक है। अब जरा इसी सीक्वेंस में आप मुझे सी एल का नाम बताओ, सफिक्स में सी एल का क्या होगा, सी एल ओ थ्री का क्या होगा और सी एल ओ टू का क्या होगा, इन तीनों के बता दो नाम, सफिक्स में क्या यूज होंगे।
Cl वैसे तो क्लोरीन होता है, पर यहाँ अकेला है तो इसका नाम क्या होगा? क्लोराइड। लिखते रहना मेरे साथ साथ, जो वास्तविकता में अच्छे ढंग से पढ़ाई करनी है ना, तो आप मेरे साथ साथ नोट्स बनाते रहना। ये शर्त है कि आपके पास नोटबुक, ब्लू पेन और ब्लैक पेन होना जरूरी है, साथ के साथ नोट्स बनाते रहा करो। सी एल ओ थ्री, भाई जब अकेला है तो आइड लग गया, तीन मात्रा में, तीन संख्या में ऑक्सीजन है यानी अधिकतम मात्रा में तो एट लगेगा। इसका नाम होता है क्लोरेट। क्या नाम होता है? क्लोरेट। और इसमें अधिकतम मात्रा से कुछ कम है तो इसका नाम हो जाएगा क्लोराइड। क्लोराइड, क्या नाम होगा? क्लोराइड। सही लिख दिया, गलत लिख दिया, क्योंकि यहाँ आइड नहीं आने का, यहाँ आएगा आइट, क्लोराइट। इसका नाम होगा क्लोराइड, सी एल ओ टू का। अच्छा चलो इतना सीख गए तो इसका बताओ आप, बी आर का क्या नाम होगा? ब्रोमीन है ना, वैसे पूर्व लगन में तो ये ब्रोमीन है, पर यहाँ इसका नाम आइड के साथ आएगा तो ब्रोमाइड, ब्रोमाइड। और इसका बताना बी आर ओ थ्री का, ऑक्सीजन अधिकतम मात्रा में तो एट लगेगा, ब्रोमेट। क्या नाम है? ब्रोमेट। और इसका बताना जरा बी आर ओ टू का, ऑक्सीजन अधिकतम मात्रा से कुछ कम है तो आइट लगेगा, इसका नाम हो जाएगा ब्रोमाइट। क्या नाम हो जाएगा? ब्रोमाइट। जिन बच्चों ने कल की क्लास ली थी ना, उन्हें बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आ रही होंगी सारी बातें। और जिन्होंने कल की क्लास नहीं ली, मेरी रिक्वेस्ट है कि कल की क्लास ज़रूर ले लें, जो पहला लेक्चर था हमारे इस हाइड्रोजन बैच 2.0 का, कल वाली क्लास ज़रूर ले लें। अभी हमने जितनी भी बातें करी उनमें वही बात समझाई आपको कि यदि कोई तत्व अकेला होता है तो उसका नाम लिखते समय बाद में आइड लगता है, उसका सफिक्स लिखते समय, उसका अनुलग्न लिखते समय। और यदि उसके साथ अधिकतम मात्रा में ऑक्सीजन उपस्थित होता है तो उसका नाम लिखते समय बाद में एट लगता है, और यदि ऑक्सीजन की मात्रा अधिकतम से कुछ कम होती है तो लगता है आइट। तो इस रूल को फॉलो करते हुए चल रहे हैं हम, पर कुछ हमारे पास अपवाद या एक्सेप्शंस भी आएंगे, तो जो अपवाद आएंगे उनके ऊपर हम स्टार लगा रहे हैं। जैसे कल डाइक्रोमेट एक अपवाद आया था, डाइक्रोमेट के ऊपर हमने स्टार का निशान लगा दिया था। ठीक है बेटे, क्लियर है ना सब कुछ? ऑडियो वीडियो क्लियर है ना? सब कुछ क्लियर है बेटे? कोशिश ये करेंगे कि यूट्यूब पर ज़्यादातर क्लास हो पाए, पर हमारा जो एप्लीकेशन है उसके ऊपर सारी क्लास होंगी, सारी क्लास होंगी एप्लीकेशन पर। ठीक है, यहाँ देखो आई का नाम बताओ क्या होगा? आयोडीन होता है पूर्व लगन में तो, पर यहाँ क्या होगा? आइड लगेगा, आयोडाइड। क्या नाम होगा? आयोडाइड। उसके बाद आई ओ थ्री का नाम बता सकते हो, क्या नाम होगा? ऑक्सीजन अधिकतम मात्रा में तो एट लगेगा, आयोडेट। क्या नाम होगा? आयोडेट। जल्दी से लिख लो आप, फिर मैं नेक्स्ट पेज पर आता हूँ। हमारे देश के बच्चे जल्दी से लिख लेंगे।
ठीक है, very good very good, रघुवीर कुशवाहा लिख लिया बेटे। अच्छा, इसका नाम आयोडाइड है, इसका नाम आयोडेट है। और यदि हम कह दें कि हमारे पास आयोडीन है और आयोडीन के साथ ऑक्सीजन की परमाणुओं की संख्या दो है तो आइट लगेगा, इसका नाम हो जाएगा आयोडाइट। ठीक है, क्या नाम हो जाएगा? आयोडाइट। अच्छा, एम एन को वैसे तो मैग्नीज कहते हैं, पर यदि ये सफिक्स के रूप में आ गया यानी बाद वाले हिस्से के रूप में आ गया तो आइड लगेगा ना, मैगेनाइड। क्या नाम होगा? Manganite. M A N G A N I D E, manganite. Ide लगता है ना जब कोई अकेला होता है। और अधिकतम मात्रा में ऑक्सीजन इसमें तीन जुड़ते हैं नॉर्मली, नॉर्मली तीन जुड़ते हैं, तो इसका नाम एट लगेगा ना बाद में, क्या नाम हो जाएगा? मैग्नेट। क्या नाम हो जाएगा? मैग्नेट। यहाँ ए आएगा, मैग्नेट। ठीक है, मैग्नेट। पर यदि इसमें, यदि एक चीज और ध्यान से सुनो, यदि ऑक्सीजन एक्स्ट्रा आ जाए, ऑक्सीजन क्या आ जाए? एक्स्ट्रा, यानी अधिकतम मात्रा से भी ज़्यादा। भाई हम कैसे पहचान करते हैं कि कोई भी तत्व अपने साथ अधिकतम मात्रा में ऑक्सीजन को लिए हुए है? हम पहचान करते हैं संयोजकता के आधार पर। मान लो मैं आपको कहूं कि जब हम संयोजकता के आधार पर चले तो हमने देखा कि ऑक्सीजन अधिकतम मात्रा में इसके पास तीन होनी चाहिए थी, तो इसका नाम एट के अकॉर्डिंग होगा, हमने मैग्नेट लिख दिया। पर यदि ऑक्सीजन आ गई अधिकतम मात्रा से भी ज़्यादा, जिसे हम कह सकते हैं एक्स्ट्रा ऑक्सीजन, यदि ऑक्सीजन संयोजकता के हिसाब से ज़्यादा आ गई तो उस जगह पर का प्रयोग होता है, पर का। ये एक बहुत बढ़िया रूल है, ध्यान रखना। एग्जाम्पल दूंगा मैं आपको हर एक चीज़ का। जैसे मान लो हमें पता है एम एन ओ थ्री का नाम मैग्नेट है, पर यदि आपने एम एन के साथ ऑक्सीजन एक और आपको मिल गया, अधिकतम मात्रा यह है, अधिकतम से भी ज़्यादा हो गया, एक्स्ट्रा हो गया, संयोजकता के नियम जो है सारे फेल कर दिए, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, ऐसी स्थिति में क्या होता है बेटे, पर लगता है। तो इसका नाम मैग्नेट नहीं है, पर मैग्नेट, इसका नाम है पर मैग्नेट। क्या नाम है? पर मैग्नेट। इसे हम कहते हैं पर मैग्नेट। ध्यान रखोगे, पर कब लगता है? जब एक्स्ट्रा ऑक्सीजन है। जैसे आपने इस फार्मूले को तो पढ़ रखा है, यदि मैं आपको कहूँ कि आप मुझे के एम एन ओ फोर का नाम बताओ, तो इसमें सबने रट्टा मार रखा के एम एन ओ फोर में। के माने तो होता है पोटेशियम और एम एन ओ फोर का मतलब ये सिखाया परमैंगनेट। वैसे आपने रट्टा मार रखा पोटेशियम परमैंगनेट है इसका नाम, पर पता तो होना चाहिए कि पर कहाँ लगता है। जैसे मैं आपको कहूँ कि मान लो हमारे पास एच टू ओ है, इसका नाम सब बता देंगे, जल है, वाटर है, एक्वा है, नीर, तोय, अंबु, वारी, दुनिया भर के नाम इसके बता दिए। इसका रासायनिक नाम आप बताओगे तो क्या बताओगे? Hydrogen oxide. और यदि मैं आपको कहूँ कि इसका रासायनिक नाम बताओ एच टू ओ टू का, तो इसमें तो आपने रट्टा मार रखा हाइड्रोजन परऑक्साइड। आप इसे हाइड्रोजन परऑक्साइड ही तो बताओगे क्योंकि आपने रट रखा है। पर यदि मैं पूछ लूँ कि इसका नाम हाइड्रोजन परऑक्साइड क्यों है, तो क्या जवाब दोगे आप? आपको जवाब देना चाहिए कि सर जब हम संयोजकता के हिसाब से चलते हैं, चलो यहाँ संयोजकता का हिसाब बताता हूँ आपको। क्लास नाइन्थ पर आते हैं बैक गियर मार के, अभी तक जितना सिखाया सब डिलीट कर दो माइंड से, एकदम माइंड को खाली करो और समझो ध्यान से मैं क्या समझा रहा। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जब आपस में जुड़ते हैं तो आपको पता है कि हाइड्रोजन पहले वर्ग का तत्व है, और जब पहले वर्ग का तत्व है तो बाहरी कक्षा में इसके कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? एक। जब इसकी बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन होगा तो इसकी संयोजकता तो एक ही होगी ना, क्योंकि वो आठ करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन देगा ना कि सात लेगा। और ऑक्सीजन की बात करें तो ऑक्सीजन सोलहवें वर्ग का तत्व है या छठे वर्ग का तत्व है, और इसकी बाहरी कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो आठ करने के लिए वो छह को निकाल लेगा थोड़ा ही, दो को लेगा, ग्रहण करेगा। और जब उसने दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लिए अपनी बाहरी कक्षा को संतृप्त करने के लिए, इसका मतलब ऑक्सीजन की संयोजकता कितनी होती है? दो होती है। जब हम नाइन्थ क्लास में थे तो हमें यह बात सिखाई गई थी कि इस संयोजकता को तो यहाँ लिखा जाता है और इसे लिखा जाता है यहाँ, तो इसलिए हाइड्रोजन के नीचे तो आप टू लिखोगे और यहाँ ऑक्सीजन के नीचे कुछ नहीं लिखने के, वन लिखो या ना लिखो एक ही बात है। इसलिए हाइड्रोजन ऑक्साइड का फार्मूला क्या होता है? एच टू ओ। क्या होता है? एच टू ओ। इसलिए होता है हाइड्रोजन ऑक्साइड का फार्मूला एच टू ओ या जल का फार्मूला एच टू ओ। इसका मतलब हमें पता चला कि दो हाइड्रोजन के साथ एक ऑक्सीजन जुड़नी चाहिए संयोजकता के नियम के अनुसार। दो हाइड्रोजन के साथ एक ऑक्सीजन जुड़नी चाहिए संयोजकता के नियम के अनुसार। क्लास नाइन्थ के बारे में बात कर रहे बेटे हम। पर यहां देखो दो हाइड्रोजन के साथ एक ऑक्सीजन जुड़नी चाहिए, पर दो हाइड्रोजन के साथ तो दो ऑक्सीजन जुड़ रही। इसका मतलब संयोजकता के नियमों को ओवरलैप कर रहे हैं हम, संयोजकता के नियम का पालन ही नहीं कर रहे। और जब संयोजकता के नियम का पालन नहीं कर रहे, एक एक्स्ट्रा ऑक्सीजन आई, तो इसे तो आप हाइड्रोजन ऑक्साइड कहोगे, पर इसका नाम बेटे हाइड्रोजन ऑक्साइड नहीं है। इसका नाम क्या होगा? जब एक्स्ट्रा ऑक्सीजन आ जाती है तो लगता है पर, इसका नाम है हाइड्रोजन पर ऑक्साइड। जब ही तो मैं कहता हूं कि जीरो लेवल से पढ़ना शुरू करो, इन बारीकियों को समझोगे जब ही chemistry को अच्छे तरीके से सीख पाओगे। और यदि मैं पहले यूनिट पे सीधा हमला कर दूं, पहले चैप्टर पे, और आपको बेसिक्स मजबूत ना करूं तो फिर दिक्कत तो होनी ही है, फिर chemistry समझ में कहां से आ जाएगी आपके।
इसलिए बेटे ये सारी बातें समझनी बहुत ज़रूरी हैं। मैं जीरो लेवल से इसलिए लेकर चल रहा हूँ कि आपकी नींव मजबूत हो जाए, आप मजबूत हो जाओ सब्जेक्ट में। और जिस दिन आप मजबूत होगे ना, ये सारी बारीकियों को समझ गए, तो फिर देखना कितना मजा आएगा chemistry पढ़ने में। chemistry से बढ़िया सब्जेक्ट ही नहीं लगने का कोई भी आपको, बेस्ट सब्जेक्ट बन जाएगा आपका फेवरेट सब्जेक्ट chemistry, ठीक है। हाँ हाँ बिल्कुल बेटे, सर्वेस मिल जाएगा आपको, चिंता ना करो सर्वेस बिल्कुल भी। एम एन ओ फोर का नाम परमैग्नेट क्यों हुआ पता चल गया आपको? एम एन ओ फोर का नाम परमैग्नेट क्यों हुआ? एक जो है अनुलग्न ये भी है C S three C double O negative या C S three C double O ही लिख लो, खाली एक ही बात है, नेगेटिव भी ना लिखो यदि ना लिखना है तो कोई दिक्कत नहीं, यदि आप चाहते हो कि नेगेटिव ना लिखें। ये भी एक क्षारीय मूलक ही है, ठीक है, इसे हम कहते हैं एसीटेट। वैसे तो ऑर्गेनिक chemistry में इसका यूज़ होगा, पर यहाँ भी मैं बता देता हूँ कुछ कुछ कंपाउंड ऐसे हैं जिनके नाम इनऑर्गेनिक chemistry की तरह भी लिखे जा सकते हैं, उनमें कोई दिक्कत नहीं है। तो एसीटेट को याद रखना। यदि एफ ई आ गया आपका, एफ ई, एफ ई आ गया आपका अनुलग्न में, तो वैसे तो क्या होता है आयरन या फेरम होता है, पर यदि अकेला आ गया तो आइड लगेगा, इसका नाम होगा फेराइड। क्या नाम होगा? फेराइड होगा इसका नाम। और यदि इसके साथ एफ ई के साथ तीन ऑक्सीजन आ गए तो इसका अनुलग्न बनेगा एट लगेगा ना, eight, F E double R A T E ferrate, तो इसका अनुलग्न बनेगा फेरेट। और यदि ऐसा आ गया एफ ई ओ थ्री की जगह ओ टू आ गया, ऑक्सीजन अधिकतम मात्रा से कम है तो आइट लगेगा, इसका नाम हो जाएगा फेराइट। फेराइट मतलब समझ लेना, कभी कभी ऐसा होता है कि पढ़ते पढ़ते हमें यह भी नहीं याद रहता कि सर हम पढ़ क्या रहे थे, हमें पता ही नहीं रहता इस बात का। हम जो है acarbanic yogikon का नाम लिखना सीख रहे हैं। पूर्व लग्न आपको कल सारे सिखा दिए थे, अनुलग्न सिखाने शुरू कर दिए थे। किसी भी रासायनिक यौगिक का नाम लिखते समय उस नाम के दो टुकड़े होते हैं। जो उसका पहला टुकड़ा होता है, जैसे इसका पहला टुकड़ा हाइड्रोजन है और दूसरा परऑक्साइड है, तो पहले टुकड़े को तो कहते हैं पूर्व लग्न, नाम का पहला टुकड़ा जो होता है उसे पूर्व लग्न कहते हैं, और नाम के बाद वाले टुकड़े को क्या कहते हैं? अनुलग्न। पहले टुकड़े को पूर्व लग्न कहो या प्रीफिक्स कहो, और बाद वाले टुकड़े को अनुलग्न कहो या सफिक्स कहो। जैसे मेरा नाम है कमल मोहन, तो कमल पूर्व लग्न है और मोहन अनुलग्न है, ठीक है। तो पूर्व लगन यानी पहले लगने वाले नाम, नाम का जो पहला हिस्सा है वो हमने कल पूरा डिटेल में डिस्कस कर लिया था। और हमने अनुलग्न यानी किसी रासायनिक यौगिक के नाम में लगने वाला जो बाद वाला हिस्सा होता है, लास्ट वाला हिस्सा, बाद वाला हिस्सा, उसकी प्रैक्टिस हमने कल से स्टार्ट कर दी थी और उसी की प्रैक्टिस अब कंटिन्यू कर रहे हैं। एफ ई ओ टू यदि बाद में आया तो उसका नाम फेराइट होगा। यदि एच सी ओ थ्री आ गया ना बाद में, एच सी ओ थ्री, तो CO3 को तो सारी दुनिया जानती है, CO3 होता है कार्बोनेट, और यदि कार्बोनेट से पहले H आ गया तो जब H आ जाता है ना बीच में तो बाई लगता है, इसका नाम बाई कार्बोनेट है, बाई कार्बोनेट, ध्यान रखना। बाई कार्बोनेट को कुछ बच्चे हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोलते हैं, तो आप इसे बाई कार्बोनेट भी बोल सकते हो और हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोल सकते हो। या तो आप इसे बाई कार्बोनेट बोल लो या फिर आप बोल लो हाइड्रोजन कार्बोनेट, दोनों में से कुछ भी यूज कर लो, दोनों सही है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब ये हाइड्रोजन पता कैसे आया होगा? ये किसी ऐसे तत्व को हटा के आया होगा जिसकी संयोजकता हाइड्रोजन के बराबर ही है, जैसे सोडियम। देखो एक एग्जाम्पल से बताता हूँ, जैसे आप इसका नाम पढ़ते हो ना Na2CO3 का, आप इसे कहते हो सोडियम कार्बोनेट, रट रखा सबने सोडियम कार्बोनेट। यदि दो में से एक सोडियम तो यहाँ बचा और जो सोडियम गया उसकी जगह हाइड्रोजन आ गया CO3। देखो दो थे अब तो एक है, वो जो गया उसकी जगह ये हाइड्रोजन आ गया। तो इस तरीके से जब हाइड्रोजन किसी सोडियम परमाणु को या एक संयोजकता वाले परमाणु को हटा के उसका स्थान पर आ जाता है ना, सोडियम, सोडियम के स्थान पे हाइड्रोजन आ जाता है, तो हम बाई का प्रयोग करते हैं। तो ये कार्बोनेट नहीं बाई कार्बोनेट या हाइड्रोजन कार्बोनेट आप इसे कह सकते हो। अच्छा जरा इसका नाम बताना SO4 का। S अकेला होता तो सल्फाइड होता, S के साथ चार ऑक्सीजन है तो सल्फेट, S के साथ तीन ऑक्सीजन होते तो सल्फाइट, ठीक है। यदि मैं कह दूं कि इसके पहले भी H जुड़ा हुआ है तो ये सल्फेट थोड़ा ही है। अब जब इसके पहले भी H जुड़ा हुआ है तो ये क्या है, बाई सल्फेट है। क्या है, बाई सल्फेट, इसका नाम बाई सल्फेट है। और बाई सल्फेट को आप हाइड्रोजन सल्फेट भी कह सकते हो, या तो इसे बाई सल्फेट कहो और या फिर कहो हाइड्रोजन सल्फेट। बताओ समझ में आ रही क्या बात? मेरे साथ साथ लिखते रहो बेटे, बिल्कुल मेरे साथ साथ। लिख लिया क्या यहाँ तक सबने? लिख लिया? जरा इसका नाम बताना HPO4 का। PO4 तो फास्फेट होता है, H पहले आ गया तो बाई फॉस्फेट, बाई फॉस्फेट, या आप इसे हाइड्रोजन फॉस्फेट भी कह सकते हो। बाई फॉस्फेट कहो या हाइड्रोजन फॉस्फेट कहो। बताओ यहाँ तक लिख लिया क्या सबने? लिख लिया बेटे? तो ये कुल मिला के मैंने आपको सारे प्रीफिक्स सिखा दिए, सारे सफिक्स सिखा दिए। कोई एक आधा छूट गया तो जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो उसमें ले लेंगे उसे, जो एक आधा छूट गया होगा कोई, ठीक है। हाँ हाँ ठीक है। तो बेटे हाइड्रोजन सल्फेट कह सकते हो आप इसे, बाई सल्फेट भी, हाइड्रोजन सल्फेट भी कह सकते हो। अभी एक बात बताता हूँ मैं आपको, बात यह है कि जब हम acarbanic yogikon ka namkaran लिखना हमने शुरू करा था, सीखना शुरू करा था, तो सबसे पहला सवाल बच्चों के दिमाग में आता है कि सर ऐसा मतलब आपने क्यों स्टार्ट करवाया ये, ये जीरो लेवल में या बेसिक में आपने इसे स्टार्ट क्यों कराया? क्योंकि जब भी हम chemistry पढ़ते हैं हमारे सामने बहुत सारे यौगिक आते हैं, बहुत सारे कंपाउंड्स, और उन कंपाउंड्स को देखते ही यदि आपने पहचान लिया तो समझो आप कामयाब हो जाओगे। और यदि कंपाउंड्स का फार्मूला आपके सामने लिखा हुआ है और आप उसे देख के पहचान ही नहीं रहे कि कौन सा यौगिक है, आपको उसका नाम ही नहीं पता है, तो दिक्कत हो जाएगी ना। जैसे आपके क्लास के सारे बच्चों के नाम आपको पता है तो आप क्लास में घुस के सबके नाम जानते हो, तो आपको बहुत अच्छा फील, पॉजिटिव फीलिंग आती है, सबको आप जानते हो। और यदि आपको किसी नए कॉलेज में एडमिशन दिलवा दिया गया और आप वहाँ पहुँचे और आपको एक का भी नहीं नाम पता बच्चे का, तो वहाँ तो घुसते ही आपके होश फाख्ता हो जाएंगे, होश उड़ जाएंगे आपके एकदम। वहाँ जाते ही आपको कुछ भी समझ में नहीं आने का, अनकंफर्टेबल फील करोगे आप एकदम। ठीक है, हाँ समझ में आई बात। देखो एच पी ओ फोर अब प्रैक्टिस करेंगे, मतलब पूर्व लगन हमने कल सीख लिए थे सारे, अनुलग्न कल सीखने हमने स्टार्ट कर दिए थे और अनुलग्न मैंने यहाँ तक करा दिए, और एक्स्ट्रा कोई अनुलग्न हमें जरूरत पड़ेगी तो हम वहीं उसे सीख लेंगे। ठीक है, लिख लिया। चलो अब आते हैं हम तीसरा स्टेप मैंने बताया था, पहला स्टेप बताया था कि भाई किसी भी acarbonic यौगिक का नाम लिखना सीखना है तो सबसे पहले तो आपको पूर्व लगन आने चाहिए, यानी प्रीफिक्स, जो हमने कल सीख लिए थे। फिर बताया था कि आपको आने चाहिए सफिक्स यानी अनुलग्न, जो हमने अब पूरे कर लिए, शुरू तो कल करे थे पर कंप्लीट अब कर लिए। और तीसरी चीज यानी तीसरा स्टेप बताया था आपको कि आपको रासायनिक विज्ञान की गिनती आनी चाहिए। अब सर रासायनिक विज्ञान की गिनती कौन सी है? सामान्य गिनती तो आपको आती है हमें, ठीक है। हाँ हाँ बिल्कुल बेटे बिल्कुल। देखो तीसरे नंबर पर हम बात करेंगे, तीसरा जो हमारा स्टेप होगा वो होगा गिनती। गिनती, और गिनती को आपको पता है क्या कहते हैं इंग्लिश में गिनती को? गिनती को कहते हैं काउंटिंग। तो गिनती या काउंटिंग हमें सीखनी पड़ेगी chemistry की, और chemistry में भी इनऑर्गेनिक chemistry की। सिखाता हूँ चलो आपको गिनती। ऐसा तो नहीं लग रहा कि एलकेजी या यूकेजी में आ गए अब हम गिनती सीखने शुरू करेंगे, <laughs> ऐसा तो नहीं लग रहा। देखो गिनती जो है एक से शुरू होती है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस। दस तक की गिनती आप याद रख लो बस। एक को तो कहते हैं मोनो chemistry में, दो को कहते हैं डाई, तीन को कहते हैं ट्राई, चार को कहते हैं टेट्रा, लिखना पड़ेगा मेरे साथ साथ। पांच को कहते हैं पेंटा, छह को कहते हैं हेक्सा, सात को कहते हैं हेप्टा, आठ को कहते हैं ऑक्टा, नौ को कहते हैं नैनो, ठीक है, या तो नैनो कहो, एन ए है बेटे, ए, चलो एन ए एन ओ, और दस को कहते हैं डेका। तो दस तक की गिनती ये याद होनी चाहिए सब बच्चों के, जल्दी से लिखो इसे। आयुष शर्मा सेवन, क्या नहीं समझ में आया जल्दी से बताओ, क्या नहीं आया समझ में? ये गिनती नहीं आई क्या समझ में? क्या दिक्कत हुई बताओ? नो नानी नैनो, नो नानी <laughs> नैनो लिखना है बेटे। है सत्यवीर सिंह प्लेलिस्ट है न्यूमेरिकल्स की, मिल जाएगी, आप देख सकते हो। एप्लीकेशन में आपको सारा चीज़ मिल जाएगी, एप्लीकेशन में देखो आप, हाइड्रोजन बैच के अंदर ही आपको न्यूमेरिकल का भी पूरा मिल जाएगा, चौबीस लेक्चर हैं उसमें। तो यदि आप mono di tri tetra penta hexa hepta octa nano और डेका इन्हें सीख गए तो अब हम शुरू करते हैं अपनी प्रैक्टिस, असली काम शुरू करते हैं। ठीक है, करें असली काम शुरू। ये लिख लिया आपने, चलो अब हम करते हैं प्रैक्टिस स्टार्ट, यानी यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं अपने एग्जाम्पल्स। चलो एग्जाम्पल्स स्टार्ट करते हैं हम, ध्यान से समझना हर एक चीज़ को। अब हमें प्रीफिक्स की भी ज़रूरत पड़ेगी, सफिक्स की भी। असली खिड़कियां अब खुलेंगी दिमाग की आपके, मतलब अब आपके समझ में आना शुरू हो जाएगा जैसे ही हम प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, देखो मान लो मैं आपको कहता हूं कि आप मुझे इस यौगिक का नाम बताओ क्या है, एच टू ओ का, तो आप बता दोगे, अभी बताया था मैंने एच टू ओ का नाम। इसमें पहला हिस्सा तो एच है, एच हाइड्रोजन, और दूसरा ओ। पहला हिस्सा एच यानी हाइड्रोजन, प्रीफिक्स में तो इसका नाम हाइड्रोजन ही होगा। जो प्रीफिक्स होते हैं पहले लगने वाले हिस्से का नाम तो सामान्य होता है बिल्कुल। हाइड्रोजन ओ, ओ अकेला है, वैसे तो ऑक्सीजन होता है, अकेला है तो आइड लगेगा, तो इसका नाम है ऑक्साइड। तो इसका नाम हाइड्रोजन ऑक्साइड है, जिसे आप वाटर कहते हो, जल कहते हो, एक्वा कहते हो, कुछ भी कह रहे हैं, इसका रासायनिक विज्ञान में नाम है हाइड्रोजन ऑक्साइड। आप इसे हाइड्रोजन मोनोऑक्साइड भी कह सकते हो। शिवम प्रजापति वेलकम. आप इसे कह सकते हो बेटे हाइड्रोजन मोनोऑक्साइड, आप इसे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन मोनोऑक्साइड भी कह सकते हो। हाइड्रोजन का मतलब एच, मोनो माने एक, ओ माने ऑक्साइड, हाइड्रोजन मोनोऑक्साइड भी कह सकते हो। और एक बात और बताऊं, आप इसे डाई हाइड्रोजन मोनोऑक्साइड भी कह सकते हो कि दो तो हाइड्रोजन है एक ऑक्साइड है, डाई हाइड्रोजन मोनोऑक्साइड। ठीक है, डाई हाइड्रोजन मोनोऑक्साइड भी कह सकते हो। चलो यहाँ लिख देता हूं मैं, इसका एक नाम डाई hydrogen di hydrogen monoxide भी है, डाई हाइड्रोजन मोनोऑक्साइड ये भी इसका एक नाम है। तो तीन नाम बता दिए इसके, तीनों रासायनिक नाम हैं, तीनों सही हैं। अब जैसे अभी मैंने एक एग्जाम्पल लिया था, फिर दोबारा लेता हूँ, एच टू ओ टू। अब इसमें आपको पता है कि दो हाइड्रोजन के साथ एक ऑक्सीजन जुड़ती है संयोजकता के नियम के अनुसार, पर यहाँ दो हाइड्रोजन के साथ तो दो ऑक्सीजन जुड़ रही, यानी एक ऑक्सीजन यहाँ एक्स्ट्रा है, और एक्स्ट्रा है तो पर लगेगा। इसका नाम हाइड्रोजन ऑक्साइड नहीं है, हाइड्रोजन ऑक्साइड नहीं है, इसका नाम है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन एक्स्ट्रा है ना ऑक्साइड, हाइड्रोजन पर ऑक्साइड। इसका नाम हाइड्रोजन पर ऑक्साइड क्यों है? क्योंकि संयोजकता के नियम के अनुसार इसमें एक एक्स्ट्रा ऑक्सीजन है। जैसे कि अभी पाँच मिनट पहले मैंने आपको एक्सप्लेन करा था रीजन कि क्यों है इसमें एक्स्ट्रा ऑक्सीजन। तो हाइड्रोजन परऑक्साइड है, या फिर आप इसे हाइड्रोजन डाइऑक्साइड भी कह सकते हो। आप इसे कह सकते हो, कुछ बुक्स में लिखा होगा इसका नाम हाइड्रोजन, हाइड्रोजन डाइऑक्साइड, कुछ बुक्स में इसका नाम हाइड्रोजन डाइऑक्साइड लिखा होगा, और किसी किसी किताब में लिखा होगा डाई हाइड्रोजन डाइऑक्साइड, ठीक है। पर सबसे ज़्यादा प्रचलित, सबसे ज़्यादा प्रचलित नाम है हाइड्रोजन परऑक्साइड, और आपने सबसे ज़्यादा सुन भी रखा है हाइड्रोजन परऑक्साइड को। जरा इसका नाम बताना, हमारे देश के बच्चे बहुत हिम्मत वाले हैं, ठीक है, इसका नाम बताएंगे क्या है। तो कोई बच्चे ने टाइप करा अमोनिया। अब इसका नाम अमोनिया सामान्य नाम है, अमोनिया तो, अमोनिया तो इंडस्ट्रियल नेम है, औद्योगिक नाम। इसका रासायनिक नाम क्या होगा एन एच थ्री का, यूं बताओ आप मुझे, एन एच थ्री का रासायनिक नाम क्या होगा? क्या होगा एन एच थ्री का रासायनिक नाम? एक मिनट जरा एक चीज चेक कर लूं। एन एच थ्री का रासायनिक नाम क्या होगा बेटे? लिखा किसी ने? अमोनिया लिखा, राज गुप्ता ने लिखा अमोनिया। हाँ, क्या नाम होगा इसका बताओ, जल्दी बताओ बेटे, मैं इंतजार कर रहा। वैसे तो आप चैटिंग करते रहते हो दुनिया भर की, अब मुझे मैंने क्वेश्चन पूछ लिया तो आप आंसर नहीं दे रहे, ठीक है। दो आंसर जल्दी से, क्या नाम है इसका? इतना सन्नाटा क्यों है भाई इसका? <laughs> इसमें पहला हिस्सा नाइट्रोजन है और बाद का हिस्सा हाइड्रोजन है, तो नाइट्रोजन को तो हम नाइट्रोजन ही कहेंगे, और हाइड्रोजन को अनुलग्न में अकेला है हाइड्रोजन तो क्या कहेंगे? हाइड्राइड। वेरी गुड शिवम, बिल्कुल सही। इसका नाम नाइट्रोजन ट्राईहाइड्राइड है। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन पूर्व लगन तो नाइट्रोजन है और तीन है हाइड्राइड इसमें, ट्राई हाइड्राइड।
इसका नाम है नाइट्रोजन ट्राईहाइड्राइड। ठीक है, यही तो चीज़ें सिखानी है आपको, और यदि इन चीज़ों को आप सीख गए तो आप कुछ भी गलती नहीं करोगे। इसका नाम बताओ जरा क्या है, Na2O का क्या नाम है इसका बताओ। Na माने सोडियम, O माने ऑक्साइड, तो इसका नाम सोडियम ऑक्साइड है। सोडियम, सोडियम ऑक्साइड, क्या नाम है? Sodium oxide. अच्छा इसका बताना Na2O2 का बताओ क्या नाम है इसका। सोडियम और ऑक्सीजन, देखो सोडियम की संयोजकता एक होती है, ऑक्सीजन की दो होती है। जब ये दोनों आपस में संयोग करते हैं तो इसकी संयोजकता यहाँ लिखी जाएगी और इसकी यहाँ लिखी जाएगी एक, जिसे लिखने की जरूरत नहीं है। तो सोडियम दो सोडियम के साथ एक ऑक्सीजन जुड़ती है संयोजकता के नियम के अनुसार। संयोजकता के नियम के अनुसार दो सोडियम के साथ एक ऑक्सीजन जुड़ती है। यहाँ दो के साथ एक जुड़ी, इसलिए नाम सोडियम ऑक्साइड लिख दिया। यहाँ दो के साथ एक जुड़नी चाहिए थी, पर एक ऑक्सीजन तो एक्स्ट्रा है। नाम बताना जरा क्या होगा इसका? सोडियम पर ऑक्साइड एक्स्ट्रा को, very good Satyavir Singh, very good Sarvesh Kumar, Sarvesh गलती कर दी बेटे। इसका नाम है सोडियम परऑक्साइड। सोडियम मतलब इन्हें सीख लो चीजों को, सोडियम पर ऑक्साइड, आप इसे सोडियम डाइऑक्साइड भी कह सकते हो, जैसा कि अभी एक बच्चे ने आंसर दिया, आप इसे सोडियम डाइऑक्साइड भी कह सकते हो। अच्छा इसका नाम बताना जरा, MgO का बताओ। Mg माने मैग्नीशियम, O माने अकेला O है तो आइड लगेगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड। क्या नाम होगा? मैग्नीशियम ऑक्साइड। ये बेसिक चीजें समझनी बहुत जरूरी हैं यदि वास्तविकता में आप अच्छे तरीके से पढ़ना चाहते हो तो। और यदि अच्छे तरीके से नहीं पढ़ना तो मैं पहले ही चैप्टर पे हमला कर रहा, बस पहले चैप्टर को ही पढ़ाना शुरू कर दूंगा, भले ही आपको ABCD ना आती हो chemistry की, और फिर आपके समझ में आए या ना आए, पर फीलिंग तो ऐसी ज़रूर दिलवा दूंगा कि ना समझ में आते हुए भी समझ में आएगा, ऐसा लगेगा कि सर समझ में तो बहुत आ रहा। ठीक है, आजकल इस चीज़ में बहुत चल रहा हमारा पूरा देश कि जो नहीं हो रहा उसकी भी फीलिंग आ रही कि हो रहा। ठीक है, पता है ना आपको, तो इसलिए जो है फीलिंग दिलाने में तो हमारे देश के लोग बहुत एक्सपर्ट हैं, हर एक मौके को बहुत बढ़िया फीलिंग दिला देते हैं, बहुत बढ़िया। अच्छा इसका नाम बताओ आप, MgO2। जब आप इसकी बात करते हो ना मैग्नीशियम की, तो मैग्नीशियम की संयोजकता दो होती है और ऑक्सीजन की भी दो ही होती है। तो जब नीचे लिखोगे यहाँ भी दो लिखोगे, यहाँ भी दो लिखोगे, क्योंकि इसकी संयोजकता इधर लिखी जानी, इसकी इधर, दो से दो कट गया, तो इसका मतलब मैग्नीशियम ऑक्साइड का फार्मूला तो MgO ही होता है। ये एक मैग्नीशियम के साथ एक ऑक्सीजन परमाणु जुड़ता है, और यदि इस तरह लिख दिया तो संयोजकता के नियम जो है उन पर पानी फेर दिया आपने, और संयोजकता के नियम पर जब पानी फेर दिया, एक्स्ट्रा ऑक्सीजन आ गई, तो एक्स्ट्रा को क्या कहते हो आप? एक्स्ट्रा को कहते हो पर। तो MgO2 का नाम क्या होगा? MgO2 का नाम क्या होगा बताओ, क्या होगा? Magnesium, magnesium, magnesium peroxide, magnesium peroxide, क्या नाम होगा? मैग्नीशियम पर ऑक्साइड। अच्छा इसका नाम बताना जरा, Na2S का नाम बताओ आप। Na माने सोडियम, पहले वाले हिस्से में गिनती लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, पहले वाले हिस्से में ध्यान से सुन लो हमारे देश के बच्चों, ध्यान से सुनो। पहले वाले में दो हैं तो डाई सोडियम लिखने की जरूरत नहीं, यदि आपने डाई सोडियम लिख दिया तो इसमें गलती भी कुछ नहीं है। सोडियम, पहले तो मैं सोडियम ही लिख देता हूं, सोडियम। अब सल्फर अकेला है, अकेला है और बाद वाला हिस्सा है सफिक्स। सल्फर का अकेले का सफिक्स क्या होता है बताओ? सल्फाइड होता है ना, सल्फाइड, आइड लगता है ना अकेले में, तो सोडियम सल्फाइड है इसका नाम। इसका नाम क्या है? सोडियम सल्फाइड। क्या है इसका नाम? Sodium sulphide. जल्दी से लिखो, स्क्रीनशॉट ले लो जिसे लेना हो, जो आलसी बच्चा है देश के भविष्य को डुबाने में जो लगा हुआ है वो स्क्रीनशॉट ले लो। वेरी गुड सत्य, चलो आ जाओ। सोडियम सल्फाइड के बाद आप जरा इसका नाम बताओ मुझे, Na2SO4 का, ठीक है। ये प्रीफिक्स और ये सफिक्स। तो प्रीफिक्स में क्या है? सोडियम, ये लिख दिया सोडियम, ये लिख दिया सोडियम। और SO4 क्या होता है? ऑक्सीजन अधिकतम मात्रा में तो 8 लगेगा, सल्फेट, इसका नाम है सोडियम सल्फेट। तो इसलिए मैं प्रीफिक्स और सफिक्स दोनों सिखा रहा था आपको बारी बारी से, दोनों बारी बारी से इसीलिए तो सिखा रहा था। सोडियम सल्फेट है, क्या नाम है? Sodium sulphate, very good. अच्छा जरा इसका नाम बताना, कुछ नाम तो ऐसे जो बच्चों ने रट रखे, सोचते ही नहीं है कि क्या किस तरह है इसका नाम, कैसे नहीं है। इसका नाम बताना जरा Na2SO3 का। हाँ ठीक है, SO3, oxygen अधिकतम मात्रा से कम है तो आइट लगेगा, इसका नाम है सोडियम सल्फाइट।
Sodium sulphite, S U L P H I T E, I T E आपको पता होना चाहिए। एट, आइड, एट और आइट, आइड, एट और आइट पता होना चाहिए, ठीक है। अच्छा जरा हिम्मत है तो इसका नाम बताओ आप, N A H S O four, बताओ क्या नाम होगा। अब आया ऊँट पहाड़ के नीचे। N A H S O four का नाम बताओ, बताओ क्या नाम होगा। वैसे तो आपको पता है कि भाई <laughs> N A two S O four, ये तो सल्फेट है, बाद वाला ये तो सल्फेट है। N A two S O four होता तो सोडियम सल्फेट होता है इसका नाम, पर एक सोडियम को हटा के हाइड्रोजन आ गया बीच में, तो इसका नाम क्या होगा, क्या होगा इसका नाम? <clears throat> ठीक है ठीक है, very good Satyavir Singh, very good. इसका नाम है सोडियम बाईसल्फेट, इसका नाम है सोडियम, सोडियम बाईसल्फेट, इसका नाम है सोडियम बाईसल्फेट। बाई कब लगता है? जब सोडियम को हटाकर बीच में एक हाइड्रोजन आ जाता है। अच्छा इसका नाम बताओ आप, इसका बी ए ओ का, बी ए ओ का, बी ए क्या होता है? बेरियम, बेरियम, पूर्व लगन तो नॉर्मल है सबके, ये बेरियम लिख दिया, R I U M, barium. O अकेला है तो आइड लगेगा ऑक्साइड, बेरियम ऑक्साइड है ये, क्या है? Barium oxide. अब मैं नई चीज सिखाने जा रहा हूं आपको। एक तो आप सीखो एस एन, एस एन के साथ दो सी एल जुड़े हुए हैं और एक बार एस एन के साथ सी एल जुड़े हुए हैं चार, इन दोनों के नाम स्टार लगा लो इसके ऊपर, नई चीज है। वैसे तो मुझे पता है स्टेनम डाइक्लोराइड और स्टेनम टेट्राक्लोराइड आप बता दोगे, स्टेनम डाइक्लोराइड और स्टेनम टेट्राक्लोराइड बता दोगे, पर समझने वाली बात यह है कि ध्यान से समझना इस चीज को। यहाँ एस एन की संयोजकता दो है, ये दो लिखा हुआ तो दो ही तो चढ़ रहा होगा इसके सिर पे। इसकी संयोजकता एस एन की यहाँ दो है और यहाँ कितनी है? चार। जहां संयोजकता कम होती है वहां लगता है एस ओ यू एस, इसका नाम स्टेनस क्लोराइड है। यहाँ डाई और टेट्रा लिखने की जरूरत नहीं आपको, आपको लिखना है stannous, S T A N O U S. इस अस को देखो, स्टेनस क्लोराइड, इसका नाम है स्टेनस क्लोराइड। और इसका नाम है, यहाँ संयोजकता दो थी, यहाँ चार है, ज्यादा संयोजकता है तो अस की जगह ई का आ जाएगा, स्टेनिक स्टेनिक क्लोराइड। भाई इस चीज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर कहीं तो स्टेनस क्लोराइड आ रहा, कहीं स्टेनिक क्लोराइड आ रहा, हमें समझ में ही नहीं आ रहा कहाँ स्टेनस लगेगा कहाँ स्टेनिक। जहाँ संयोजकता कम होती है ऐसे नाम सिर्फ उन यौगिकों के मिलेंगे जिसमें जो आपका पहले वाला हिस्सा है, पूर्व लगन का जो परमाणु है या तत्व है, वो परिवर्ती संयोजकता दिखाता हो। यदि कोई तत्व या परमाणु परिवर्ती संयोजकता दिखाता है ना, तो ही उसके यौगिक इस तरह के आपको देखने को मिलेंगे। और परिवर्ती संयोजकता जब वो दिखा रहा है तो जहां भी उसकी संयोजकता कम होगी वहां आपको अस लगाना है, ओ यू एस, और जहां उसकी संयोजकता ज्यादा होगी वहां लगाना है आपको क्या, इक। ठीक है, ध्यान रखोगे। अच्छा चलो एक सरप्राइज देता हूं आपको, C O two, C O two, C O two का नाम सारी दुनिया ने रट रखा, सारी दुनिया ने, कार्बन डाइऑक्साइड। इसका नाम सी माने तो क्या होता है, carbon, C A R B O N, carbon. दो हैं ऑक्साइड, दो को हम कहते हैं डाई, गिनती सिखाई थी अभी, और ओ माने ऑक्साइड। इस तरीके से इसका नाम कार्बन डाइऑक्साइड है। जब बच्चा तीसरी चौथी क्लास से शुरू करता है इसे पढ़ना सी ओ टू को, तो तभी इसमें रट्टा मार लेता है कि इसका नाम कार्बन डाइऑक्साइड है। ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड इसका नाम इसलिए है बेटे, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, इसलिए इसका नाम कार्बन डाइऑक्साइड है। और इसका एक भाई भी है सी ओ। अब तो समझ में आ गया सी ओ का नाम क्यों है। कार्बन एक ऑक्साइड है, एक को क्या कहते हैं, मोनो। इसका नाम है कार्बन, कार्बन मोनो ऑक्साइड, इसका नाम है कार्बन मोनोऑक्साइड। बताओ समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा? सच बताओ समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा? ये चीजें मुझे पढ़ानी जरूरी हैं या नहीं है? जरूरी है ना। यदि इन चीजों को मैं पढ़ाऊंगा तभी तो आपका बेसिक मजबूत होगा। जरा इसका नाम बताना, इसका नाम बताओ, एन ए टू सी का, सोडियम और सी अकेला है, वैसे तो सी को पूर्व लगन में कार्बन कहते हैं, इसका नाम बताओ क्या है, बताओ जल्दी से क्या नाम है इसका। इसका नाम है सोडियम, पहले तो चलो सोडियम लिख देता हूं, सोडियम। सी अकेला है तो आइड लगेगा, सी अकेला है तो आइड लगेगा। सूरज बताओ, सी अकेला है तो आइड लगेगा, तो क्या नाम होगा इसका? कार्बाइड। इसका नाम है सोडियम कार्बाइड। क्या नाम है? सोडियम कार्बाइड, ध्यान रखोगे। अच्छा इसका बताना, एन ए टू सी ओ थ्री का, ये तो आपका जाना पहचाना है, क्या नाम है इसका एन ए टू सी ओ थ्री का बताना जरा। अब सी ओ थ्री, ये तो सोडियम है, सोडियम तो लिखा ही जाएगा, सोडियम। मेरे साथ साथ लिख रहे ना बेटे, ज़्यादा स्पीड पर मैं इसलिए नहीं पढ़ाता जिससे जो बच्चे अच्छे बच्चे हैं ना वे नोट्स बना रहे होंगे अपने साथ में।
जो हमारे देश के भविष्य को उज्जवल करना चाहते हैं वे सभी बच्चे इस समय कॉपी पेन लेके बैठे होंगे, लिख रहे होंगे मेरे साथ साथ। और जो हमारे देश को अंधकार में भेजना चाहते हैं, अंधकार में, घोर अंधकार में, ठीक है, तो वे कॉपी पेन लेके नहीं बैठे होंगे, ठीक है। यदि आप रिवाइज कर रहे हो तो बहुत बढ़िया बात है, पर लिखने की प्रैक्टिस होनी चाहिए बेटे आपको, ठीक है। देखो बताओ क्या नाम होगा? Very good very good, sodium carbonate, sodium carbonate. अच्छा, एक कंपाउंड मैं और लिखूंगा इसी के साथ, कुछ बच्चों को पहले से ही पता होगा, Na2CO2, Na2CO2, बताओ क्या नाम होगा? Na2 है, Na तो सोडियम ही है, और आइट लगेगा ना, कार्बो, कार्बोनाइट, सोडियम कार्बोनाइट। जल्दी से लिखो आप, मैं पेज बदलूंगा फिर एकदम। वेरी गुड, लिख लिया? चलो देखना जरा, इसका नाम बताना। NaHCO3, H घुस गया बीच में, सोडियम थे दो, एक सोडियम को हटा के हाइड्रोजन आ गया। नाम बताओ क्या होगा, बताओ क्या नाम होगा, जल्दी बताओ क्या नाम होगा। Na को तो लिख ही दूं, चलो सोडियम, आगे क्या लिखना चाहिए बताओ। और CO3 मुझे दिखाई दे रहा कार्बोनेट, CO3 carbonate है, और बीच में H जब आ गया तो क्या लगेगा, bi, sodium bicarbonate, sodium bicarbonate, ठीक है, सोडियम बाई कार्बोनेट, जिसे आप खाने का सोडा कहते हो या बेकिंग सोडा। अभी इसका नाम बताओ आप, Na2SO4 का, Na2SO4 का नाम बताओ क्या है, क्या नाम होगा? Na तो हो गया सोडियम, और SO4 क्या हो गया, 8 लगेगा, सल्फेट, सोडियम सल्फेट है इसका नाम, क्या है, सोडियम सल्फेट। अच्छा, सोडियम सल्फेट जब मैंने लिख दिया तो मैं ये क्वेश्चन भी जरूर पूछूंगा आपसे, NaHSO4 का नाम बताओ क्या है, बता दोगे? NaHSO4 का क्या नाम होगा बताओ इसका, बताओ बताओ, हमारे देश के बच्चे बताएंगे इसका नाम क्या होगा। इसका नाम होगा सोडियम, सोडियम, H बीच में आ गया तो बाई, और SO4 है तो सल्फेट, इसका नाम होगा सोडियम बाई सल्फेट। क्या नाम होगा, सोडियम बाई सल्फेट। अच्छा, इसका नाम बताओ आप, S3PO4 का। वैसे तो कुछ बच्चों ने याद रख रखा है, फास्फोरिक एसिड कहते हैं इसे, पर हमें नाम चाहिए रासायनिक नाम। H3, H को क्या कहते हैं हम, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, और PO4 को कहते हैं फॉस्फेट। तो इसका नाम हुआ हाइड्रोजन फॉस्फेट। क्या नाम हुआ? Hydrogen phosphate. इसलिए मैं बार बार कहता हूं बेटे बिल्कुल ध्यान से समझो हर एक चीज को। नींव मजबूत करनी है तो ध्यान से पढ़ो, नींव मजबूत करनी है तो ध्यान से पढ़ो। हाइड्रोजन फॉस्फेट, ठीक है। अच्छा चलो, हमारा सबका प्यारा NaCl, नाम बताओ। वैसे तो आधों ने रटी रखा, नाम बताओ। Na माने सोडियम, Cl माने, Na माने सोडियम, और Cl वैसे तो क्लोरीन होता है, पर यदि वो बाद वाले हिस्से यानी सफिक्स के तौर तौर पे आया और Cl अकेला तो आइड लगेगा, तो इसका नाम है क्लोराइड। इसका नाम है क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड, खाने का नमक। अच्छा इसका नाम बताना, H2SO4 का सल्फ्यूरिक अम्ल कहोगे, बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर सल्फ्यूरिक एसिड है। रासायनिक नाम बताओ इसका। इसका H का तो मतलब है हाइड्रोजन, H का मतलब तो हाइड्रोजन है, और S का मतलब है सल्फेट, तो हाइड्रोजन सल्फेट है बेटा इसका नाम। और वैसे सल्फ्यूरिक अम्ल इसका औद्योगिक नाम है, इंडस्ट्रियल नेम है इसका सल्फ्यूरिक एसिड, और हाइड्रोजन सल्फेट इसका रासायनिक नाम है, ठीक है। इस तरीके से आपको क्या करना, थोड़ी सी प्रैक्टिस और करना। आज थोड़ा सा घर पे गेस्ट आए हुए जिसकी वजह से मुझे थोड़ा जल्दी छोड़ना पड़ेगा आपको, ठीक है। दो दो जगह से गेस्ट आ गए, मेहमान हैं, अतिथि हैं। अतिथि तो कह नहीं सकते, अतिथि तो उसे कहते थे जो बिना तिथि के आ जाता है, विदाउट एनी डेट, अचानक से जो आ जाता था उसे कहते थे अतिथि। अब तो पहले से ही फ़ोन फान करके बता के रखते हैं कि हम अब आएंगे, इतने बजे आएंगे, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा, हाँ वेरी गुड बेटे सुजीत चौहान, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। वास्तविकता में जो आज का लेक्चर आपके समझ में आया है तो कमेंट बॉक्स में और चैट बॉक्स में दिल बना देना, दिल बना देना, आग बना देना। तो जल्दी से दिल बना दो, आग बना दो, कमेंट बॉक्स में भी और चैट बॉक्स में भी, यदि वास्तविकता में आज का लेक्चर आपके समझ में आया है। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना इस लेक्चर को। और बस एक चीज़ का ध्यान रखना, हमेशा बिल्कुल ध्यान से समझना है, कॉपी पेन लेके बैठना है और अपने हैंड रिटन नोट्स बनाते रहना है, ठीक है। तो thank you very much for watching this video, for watching this lecture. आदत पड़ी हुई है वीडियो बोलने की, ठीक है। तो thank you very much for watching this lecture. बाकी प्रैक्टिस कल करेंगे, अभी प्रैक्टिस खत्म नहीं हुई। आपको बहुत मजबूत बनाना है, मुझे बहुत मजबूत। जब तक आप मजबूत नहीं बनते हो तब तक आपको छोड़ने का नहीं। मैं पहले चैप्टर पर जब लेके आऊँगा जब आपकी नींव मजबूत होगी होगी, जड़ें फैल गई होंगी बहुत बढ़िया तरीके से, ठीक है। तो thank you very much for watching this lecture. Okay, bye bye.